हेलो, आपका हमारे चैनल Dr. Puneet Dhawan में बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे आप हमारी हर लेटेस्ट अपडेट पा सकें।
स्वागत है आपका कर्म आयुर्वेदा के YouTube channel पर। आपके साथ मैं हूं विशाखा और एक बार फिर लाई हूं kidney से जुड़ी ज़रूरी जानकारियां। आप इस चैनल पर kidney से जुड़ी हर तरह की जानकारी आसानी से पा सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस शो पर हम kidney diet से जुड़ी ज़रूरी जानकारी लेकर आते हैं आपसे शेयर करने के लिए, जिसके लिए हमारे साथ आज डाइटिशियन श्रेया मौजूद है। Welcome to the show Shreya.
Thank you Vishakha.
आज हम श्रेया से बात करेंगे किडनी फेलियर पेशेंट्स को किस तरह की diet फॉलो करनी चाहिए। तो श्रेया, जो किडनी फेलियर के पेशेंट्स हैं वो क्या खा सकते हैं और क्या नहीं?
Kidney patients की अगर हम बात करें तो वो रोटी खा सकते हैं। तो kidney के पेशेंट के लिए रोटी सूखी होनी चाहिए, मतलब बिना घी और तेल का यूज़ किए हुए। मैदे का बारीक पिसा हुआ आटा खाने में यूज़ ना करें। गेहूं थोड़ा मोटा हुआ पिसा हुआ यूज़ करें, फिर पेशेंट गेहूं की बनी रोटी खा सकते हैं। इसी तरह kidney पेशेंट सब्जी में लौकी, पत्ता गोभी, तुरई, परवल खा सकते हैं और सैलेड में गाजर, पत्ते वाली गोभी और प्याज उबाल कर खा सकते हैं। kidney पेशेंट्स मसाले में धनिया, हल्दी, हरी मिर्च, हींग, जीरा, तेल में शुद्ध सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल या ऑलिव ऑयल यानी कि जैतून का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। kidney पेशेंट्स के लिए दूध में काउ मिल्क 100 ml और दूध से बनी चीज़ों में 20 to 25 ग्राम पनीर ले सकते हैं। kidney पेशेंट्स फल में सेब, नाशपाती, अमरूद, पपीता और अनानास में से कोई एक फल बिना छिलके के और बिना बीज के खा सकते हैं।
तो श्रेया, kidney पेशेंट्स को अपनी रीनल diet में क्या प्रिकॉशंस देनी चाहिए?
अक्सर देखा गया है कि kidney पेशेंट्स अपनी diet में का खास ध्यान नहीं रखते हैं, जिसकी वजह से उनकी kidney की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। पेशेंट को एक हेल्दी diet को फॉलो करना चाहिए। जैसे फर्स्ट, अपनी diet में ग्रेन्स, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स इंक्लूड करें, लेकिन ऐसी चीज़ें ना खाएं जिसमें फास्फोरस और पोटेशियम हाई हो। सेकंड, पेशेंट्स अपनी diet में फैट और कोलेस्ट्रॉल की क्वांटिटी को कम करें, ये हार्ट प्रॉब्लम का भी रीज़न बन सकता है। थर्ड, सोडियम वाले फूड प्रोडक्ट्स को लिमिटेड क्वांटिटी में खाएं। Sodium containing food products blood pressure के लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। फोर्थ, कैलोरी इंटेक को लिमिट करें। लिमिटेड कैलोरीज बॉडी को हेल्दी बनाए रखेंगी। फिफ्थ, कैल्शियम और प्रोटीन डाइटिशियन की एडवाइस पर ही ले, इनके इंटेक का खास ध्यान रखें। सिक्स्थ, विटामिन्स में विटामिन सी और विटामिन डी को 100 मिलीग्राम से ज़्यादा ना खाएं।
तो श्रेया, जो किडनी फेलियर के पेशेंट्स हैं उनको लिक्विड इंटेक के लिए आप क्या सजेस्ट करेंगे?
लिक्विड में किडनी फेलियर पेशेंट्स को हार्ड ड्रिंक्स जैसे कि अल्कोहल बिल्कुल कंज्यूम नहीं करना चाहिए।
इससे पेशेंट की बॉडी में ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है, जो कि पेशेंट के लिए डेंजरस हो सकता है।
तो श्रेया, किडनी फेलियर के पेशेंट्स जो इस वक्त ये वीडियो देख भी रहे हैं, उनको आप क्या सजेस्ट करेंगे ताकि वो किडनी फेलियर से बच सकें?
हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका खास ध्यान रखकर kidney patients kidney failure को से बच सकते हैं, जैसे कि अपने ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल रखकर, अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर कर, एक्सरसाइज करना ना भूलें, अल्कोहल और स्मोकिंग ना करें, डॉक्टर से रेगुलर चेकअप कराते रहें, वेट को कंट्रोल रखें।
तो ये थी किडनी फेलियर की diet से जुड़ी कुछ ज़रूरी जानकारी। Thank you Shreya, बहुत बहुत आप इस शो पर आए और पेशेंट्स को अवेयर किया। आप कर्मावेदा kidney केंद्र से इलाज करवा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आयुर्वेदिक हर्बल मेडिसिन से इलाज होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, ये इन्फॉर्मेशन अगर यूज़फुल लगी हो तो इसे शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.
अगर आप भी kidney dialysis पर हैं और बचना चाहते हैं इस पेनफुल प्रोसीजर से, तो आप भी Dr. Puneet Dhawan से संपर्क कर सकते हैं। हमारा पता है G20 NDM 1, plot number B234, opposite NIMS, Netaji Subhash Place, Pitampura, New Delhi 110034। हमारे फोन नंबर्स हैं 09871712050, 011 4264 4274। हमारी ईमेल आईडी है doctor@karmaayurveda.com। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग ऑन भी कर सकते हैं।